Magical golden vehicle park Krishnapuram नाम के गांव में किरण नाम का एक बहुत पढ़ा लिखा लड़का था, लेकिन उसे सही नौकरी ना मिलने की वजह से वो घर पर ही सीमित हो गया। किरण को व्यापार करने की बहुत इच्छा थी। उस गांव में ट्रैफिक की समस्या बहुत ज्यादा थी। लोग अपने गाड़ियों को अपनी मनचाही जगह पर पार्क कर देते थे। सड़कें छोटी होने की वजह से ट्रैफिक की समस्या बहुत थी। यह देख किरण को एक उपाय सूझता है और उसी गांव में गंगूबाई नाम का एक अमीर आदमी रहता था। किरण उसके पास जाकर कहता है, नमस्ते गंगूबाई। कहो किरण, कैसे आना हुआ? कुछ नहीं भाई, मैं गांव में एक व्यापार करना चाहता हूँ। गांव में पार्किंग की समस्या बहुत हो रही है, जिसकी वजह से पार्किंग एक बहुत बड़ी समस्या का रूप धारण कर चुकी है। अरे बंद करो अपना लेक्चर और सीधे मुद्दे पर आओ। मेरे पास तुम्हारा लेक्चर सुनने का टाइम नहीं है। मार्केट में जो आपकी खाली जगह है, अगर वो आप मुझे लीज पर दोगे तो मैं आपको महीने के तीस हजार रुपये दूंगा। अच्छा ठीक है, मगर पैसे समय पर मिल जाने चाहिए। अगर एक दिन भी देरी हुई तो अच्छा नहीं होगा। तभी किरण खुशी से कहता है, हाँ हाँ ठीक है। किरण वहां से चला जाता है और उस खाली जगह को पार्किंग एरिया में बदलता है और पैसे कमाने लगता है, जिसकी वजह से सड़कों पर ट्रैफिक भी कम हो गई। किरण गंगूबाई को अपने कहे अनुसार हर महीने समय पर पैसे उसके घर भेज देता था। गंगूबाई एक दिन मार्केट से गुजरते हुए पार्किंग प्लेस को देखकर कहता है, अरे इसका बिजनेस तो बहुत जोर से चल रहा है। अगर मैं ये जगह ले लूं तो बिजनेस सारा मेरा हो जाएगा। ऐसा सोचकर वो किरण के पास जाता है और कहता है, किरण, आज से ये पार्किंग प्लेस मैं ही देख लूंगा। मैं यहाँ बड़ा सा कॉम्प्लेक्स बनाऊंगा व्हीकल्स के लिए। तुम जाकर दूसरी जगह पर व्यापार कर लो। ऐसा कहकर वो किरण को वहां से निकाल देता है। किरण बहुत ही उदास होकर वहां से चला जाता है और चलते चलते जंगल के रास्ते से गुजरने लगता है। वहां उसे एक पुराना व्हीकल पार्किंग प्लेस दिखाई देता है। वहां की सारी गाड़ियां पुरानी और जंग से भरी हुई थी। किरण बहुत उदास और गुस्से में था। उसे गंगूबाई की बातें याद आ रही थी। वो गुस्से से एक पत्थर उठाकर फेंकता है। वो पत्थर वहां के एक बड़े से ट्रक को लगता है। तुरंत पार्किंग में सारी पार्क गाड़ियां स्टार्ट हो जाती है। किरण डर के मारे वहां से भागने लगता है। सारी गाड़ियां किरण के पीछे पीछे चलने लगती है। हे भगवान, मुझे बचाओ, ये जादुई व्हीकल्स, मुझे छोड़ दो प्लीज। ऐसा कहकर वो दौड़ने लगता है। तभी एक ट्रक कहता है, हम तुम्हें कुछ नहीं करेंगे, तुम्हारी वजह से ही हम नींद से जागे हैं। तुम्हें जो चाहिए वो हम तुम्हें देंगे। ऐसा सुनकर किरण रुक जाता है और उस पर बीती सारी बात उन्हें बताता है। ये सुनकर गाड़ी आ कहती है, हम तुम्हारी मदद करेंगे, लेकिन तुम कभी कभी आकर हमें नींद से जगाओ, नहीं तो हम जंग से भरकर किसी काम के नहीं रहेंगे। हाँ हाँ ठीक है, मैं जरूर आऊंगा। किरण के यह कहते ही तुरंत पार्किंग में जितनी भी गाड़ियां थी वो सारी गोल्डन व्हीकल्स में बदल जाती है। किरण गोल्डन बाइक पर चढ़कर गांव में आता है। सब उसे देखकर आश्चर्यचकित होते हैं। गंगूबाई हैरान हो जाता है। अरे वाह किरण, तुझे ये गोल्डन बाइक कहाँ से मिली? चोरी किया क्या? नहीं, जंगल में एक बहुत बड़ा व्हीकल पार्क है, वहाँ कई सारी गोल्डन व्हीकल्स है। बड़ी बड़ी ट्रक, बस, कार, इस तरह कई सारी व्हीकल्स है। अच्छा, तो तुम मुझे वो जगह बताओ, मुझे वो जगह चाहिए। नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। अगर मैं तुम्हें वहां ले गया तो मुझे क्या लाभ है? गंगूबाई ये सुनकर थोड़ी देर सोचने लगता है और वो कहता है, मैं ये पार्किंग प्लेस तुम्हारे नाम कर दूंगा, बोलो क्या कहते हो? ठीक है, पहले डॉक्यूमेंट मेरे हाथ में रखो, फिर मैं वहां तुम्हें ले जाऊंगा। किरण के ऐसा कहते ही गंगूबाई पार्किंग प्लेस किरण के नाम पर कर देता है। डॉक्यूमेंट किरण के हाथ में दे देता है। किरण डॉक्यूमेंट लेकर गंगूबाई को जंगल में पार्किंग प्लेस पर ले जाता है। पार्किंग में गोल्डन व्हीकल को देखकर गंगूबाई के होश उड़ जाते हैं। वो जाकर एक बड़े से ट्रक को छूता है। ट्रक को छूते ही सारी व्हीकल्स आम व्हीकल में बदल जाती है। सारी व्हीकल्स गंगूबाई को देखकर हंसने लगती है। गंगूबाई डर के मारे वहां से भाग जाता है। अंडरग्राउंड रहस्यमयी जादुई दरवाजा। रात के समय हस्तिनापुर विलेज में अपर्णा नाम की एक लड़की अपने सर पर एक पेटी रखकर जल्दी जल्दी चलते हुए एक पुराने बंगले के अंदर गई। पहले से ही छोटू नाम का एक चोर था। उसके पास एक गटरी थी। वो कहता है, दीदी किसी ने देखा तो नहीं ना?
नहीं छोटू, तुम्हें देखा तो नहीं ना?
नहीं दीदी, कोई नहीं देखा। दोनों बातचीत कर रहे थे। इतने में सायरन बजाते हुए एक पुलिस वैन उनके गांव में आकर खड़ी होती है। पुराने बंगले में से छोटू और अपर्णा जीप की ओर देखते रहते हैं। पुलिस जीप में से इंस्पेक्टर शंकरलाल बाहर निकलता है और इधर उधर देखकर फिर से जीप में बैठ जाता है और जीप वहां से चली जाती है। अपर्णा कहती है,
हमें पुलिस से बच के रहना है। हम अगर पकड़े भी गए तो जान जाने पर भी अपने बारे में कुछ नहीं बताना है।
मेरे प्राण चले जाए लेकिन मैं कुछ नहीं बताऊंगा।
चलो अभी घर चलते हैं।
अपर्णा सर पर पेटी रखकर आगे बढ़ती है। छोटू बैग को बगल में लगाकर अपर्णा के पीछे चलते रहता है। उस बंगले में आधा टूटा हुआ एक पिल्लर के पास पहुंचते हैं। वहां एक दरवाजा नीचे पड़ा हुआ रहता है। अपर्णा अपने पास की एक बड़ी सी चाबी निकालकर उस दरवाजे को खोलती है। नीचे की ओर सीढ़ियां दिखाई देती है। दोनों पेटी और बैग लेकर उस अंडरग्राउंड में चले जाते हैं। वहां बहुत सारे पेटी और बैग रखे रहते हैं। वहां पर सोने के गहने, चांदी के बर्तन और बहुत सारा पैसा और पैसों का हिसाब करने वाला मशीन के साथ साथ कंप्यूटर भी रहता है। छोटू कहता है, दीदी और कितने दिन तक ये सब करेंगे?
जब तक हमारा मकसद पूरा नहीं हो जाता।
ठीक है दीदी, मैं घर चलता हूँ, माँ राह देख रही होगी।
ठीक है, सावधानी से जाना, पुलिस घूम रही है, अगर पकड़े गए तो कुछ नहीं बताना है और अरेस्ट होकर जेल चले जाना।
डरो मत दीदी, मैं सावधानी से जाऊंगा। ऐसा कहकर छोटू वहां से बाहर निकलता है। अपर्णा ताला लगाकर चाबी अपने पास रख लेती है। फिर वापस आकर मशीन से पैसा हिसाब करती हुई कंप्यूटर में एंट्री करती रहती है कि तभी बंगले से बाहर निकला छोटू इधर उधर देखते हुए कोई नजर आने पर वहां से निकलकर जल्दी जल्दी घर पहुंचता है। छोटू की मां भवानी उसका इंतजार करती हुई खिड़की के पास खड़ी रहती थी। बगल से बाहर निकला छोटू इधर उधर देखते हुए कोई देख तो नहीं रहा, ये चेक करके वहां से निकलकर जल्दी घर पहुंचता है और सब कुछ दीवार के पास से छुपकर इंस्पेक्टर सुधीर देखते रहता है। वो इंस्पेक्टर कहता है, यह कुछ ना कुछ खिचड़ी पका रहा है, लेकिन क्या यह समझ में नहीं आ रहा। एक दिन जरूर हाथ लगेगा मेरे। इस तरह सोचकर इंस्पेक्टर वहां से चला जाता है। अंडरग्राउंड में अपर्णा कंप्यूटर में सारा हिसाब एंट्री करके सो जाती है। इस तरह कुछ दिन गुजरने के बाद एक रात अपर्णा और छोटू दोनों मिलकर चुराया हुआ सारा पैसा अंडरग्राउंड रहस्यमय जादुई दरवाजे से अंदर जाकर देखता है। तुरंत ही अपर्णा कितना पैसा आया हिसाब करके कंप्यूटर में एंट्री करती रहती है। हर रात पेट्रोलिंग करते हुए इंस्पेक्टर सुधीर देर से घर पहुंचता है और छोटू पर नजर रखता है। उसे पकड़ने के लिए वो बहुत कोशिश करता है, लेकिन किसी ना किसी तरह छोटू बच ही जाता है। इससे इंस्पेक्टर सुधीर परेशान हो जाता है और सोचता है कि बिना किसी आधार के अरेस्ट करना ठीक नहीं होगा, किसी ना किसी दिन इसे जरूर पकड़ूंगा। सुबह होते ही अपर्णा वापस घर आती है। उसकी मां गरम गरम कॉफी लाकर अपर्णा को देती है और अपर्णा पेपर पढ़ती है।
हमारी चोरी के बारे में अभी पेपर में नहीं आया? स्ट्रेंज है, कंप्लेंट करेंगे तो भी क्या करेंगे, सारा काला धन ही तो है। माँ, ऑफिस में वर्क ज़्यादा हो गया, थोड़ी देर आराम कर लेती हूँ।
इतना कहकर वहां से वो जाने ही वाली होती है। इतने में इंस्पेक्टर सुधीर अपर्णा के घर आता है। इंस्पेक्टर सुधीर को देखकर अपर्णा बिना घबराए उसके पास आती है। अपर्णा को देखकर इंस्पेक्टर सुधीर कहता है, क्या आप अपर्णा है?
हाँ कहिए।
छोटू, आपको क्या लगता है?
मेरा छोटा भाई है, बताइए क्या हुआ?
हर दिन रात को देर से घर आ रहा है, उसकी मां ने हमें कंप्लेंट दी है।
यह सच नहीं है, सच सच बताइए यहाँ क्यों आए हो?
आप बहुत गलत कर रही हो, किसी ना किसी दिन आप मेरे पकड़ में आओगे।
उस समय कारण जानकर आप हमें छोड़ देंगे।
चुपचाप इंस्पेक्टर सुधीर वहां से चला जाता है। रात होने पर इंस्पेक्टर सुधीर पुराने बंगले के पास राह देखता रहता है। इतने में अपर्णा और छोटू मिलकर दो गठरी लेकर उस बंगले के अंदर से आते हैं। इंस्पेक्टर सुधीर उन्हें फॉलो कर रहा था, ये बात वो नहीं जानते थे। तभी अपर्णा चाबी से ताला खोलती है। छोटू और अपर्णा दोनों अंदर चाय पर आए हुए थैलों को लेकर रिलैक्स होते रहते हैं। इतने में सुधीर अंदर आता है और कहता है, अच्छा तो ये है आपके अंडरग्राउंड रहस्यमयी जादुई दरवाजे का घर। सारा चोरी किया हुआ माल यहां रख रहे हो। Now you are under arrest.
आप चाहे तो हमें अरेस्ट कर लो, लेकिन ये सारा पैसा इस लिस्ट के बराबर पहुंच जाना चाहिए। हम पर भरोसा करिए।
इस तरह सुधीर उन्हें अरेस्ट करके लॉकअप में डाल देता है और उस लिस्ट के बराबर पैसा पहुंचा देता है।